तो दोस्तों, सलमान खान की अगली फिल्म कब आ रही है और आखिर स्पाई यूनिवर्स की नींव रखने वाली टाइगर थ्री क्यों फिट गई और सलमान खान की अगली और कौन सी फिल्म आने वाली है और क्या सलमान खान अपना कमबैक इस फिल्म से कर पाएंगे, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संतोष गोयल और आपका स्वागत है Movie OK Review चैनल पर। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सलमान खान ये बॉलीवुड की वो हस्ती है जिसे बॉलीवुड का बाप भी कहते हैं और आज तक बॉलीवुड में केवल इन्हीं की चलती है। जो कोई भी एक्टर या प्रोड्यूसर इसके सामने बोलते हैं फिर वो कभी दोबारा नहीं बोल पाते हैं। सलमान खान वो स्टार है जो चाहे तो किसी को रातों रात स्टार बना दे और चाहे तो उसे बर्बाद कर दे। लेकिन ये तो हुई इनके पावर और स्टारडम की बात। लेकिन इतने बड़े स्टार होने के बाद भी सलमान खान की फिल्म क्यों फिट रही, चलिए बात करते हैं। तो दोस्तों, ऐसा नहीं है कि सलमान खान के फिल्मी करियर में पहली बार ऐसा डाउनफॉल आया हो। इससे पहले भी इनका फिल्मी करियर पेटरी से नीचे आ गया था और एक से बढ़कर एक फिल्म फिटे जा रही थी। तब वांटेड फिल्म ने इनको ट्रैक पर लाया और जहां इंडस्ट्री में सभी एक्टर लव रोमांटिक फिल्म के पीछे भाग रहे थे, तब सलमान खान ने एक्शन थ्रिलर फिल्म करके सभी को उनकी नानी याद दिला दी और महज पैंतीस करोड़ के बजट में बनी फिल्म ने चौरानवे करोड़ रुपए कमाकर हिट साबित हुई। उसके बाद इनकी कई फिल्म आई जिसमें लंदन ड्रीम, वीर दबंग और रेड्डी बॉडीगार्ड जे हो जैसी फिल्म जिसमें लंदन ड्रीम और वीर बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह डिजास्टर हुई। उसके बाद दबंग ने अच्छा कमाल किया और इनकी और भी फिल्म जिसमें एक था टाइगर, दबंग टू, किक, प्रेम रतन धन पायो, बजरंगी भाईजान और भी एक्स्ट्रा फिल्म जिसमें से किक, प्रेम रतन धन पायो, बजरंगी भाईजान बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई। और उसके बाद भी सुल्तान, टाइगर जिंदा है, ट्यूबलाइट, भारत जैसी फिल्म आई जिसमें ट्यूबलाइट फिल्म एवरेज रही। तो यहां तक भाईजान का सफर अच्छा चल रहा था। तभी इनकी लाइफ में एक फिल्म आती है जिसका नाम राधे था और वहीं से सलमान खान का बुरा हाल शुरू हो गया। राधे फिल्म के बाद तो भाईजान को ट्रोल बेची किया गया और अंतिम जैसी अच्छी फिल्म भी पीट गई। फिर सलमान खान लेकर आते हैं किसी का भाई किसी की जान जैसी बवासीर लेकर, जो बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह हैक देती है और पब्लिक इस फिल्म को नकार देते हैं। और लेकिन सभी को लगा कि सलमान खान की ये फिल्म चाहे पीट गई हो लेकिन टाइगर थ्री से कमबैक करेंगे, पर हुआ इसका उल्टा, क्योंकि विक स्टोरी टेलिंग होने के कारण फिल्म लोगों को पसंद नहीं आई और पीट गई। यश राज यूनिवर्स की नींव रखने वाली इस फिल्म ने केवल पब्लिक ही नहीं बल्कि आदित्य चोपड़ा के होश भी उड़ा दिया और सलमान खान को भी बड़ा झटका लगा।
चलिए अब बात करें सलमान की अगली फिल्म की। तो सलमान खान ने अपनी अगली फिल्म का अनाउंसमेंट कर दिया है, जिसे डायरेक्टर मुरुगादोस डायरेक्ट करेंगे और साजिद नाडियाडवाला प्रोड्यूस करेंगे। इस फिल्म का बजट 400 करोड़ रुपए होगा, लेकिन इसको लेकर पहले लगा कि ये किक का सीक्वल होगी, पर सलमान खान ने कंफर्म किया है कि ये बिल्कुल नया प्रोजेक्ट होगा। तो इससे सलमान खान अपना कमबैक करेंगे और इसके अलावा इनकी और फिल्म भी होगी जिसमें tiger vs Pathan, the bull kick 2 और भी, जिसके बाद सलमान खान इंडस्ट्री पर एक बार फिर अपना दबाव बना पाएंगे। डायरेक्टर मुरुगदोस के साथ वाली फिल्म एड ट्वेंटी फाइव में आ जाएगी, तो आपको इसका कितना इंतजार है कमेंट में बताऊं।